Hello friends, welcome to Pixelworld Designing. पिछली क्लास में हमने लासो टूल का यूज देखा था और आज की क्लास में हम Quick Selection Tool का यूज डीप में देखेंगे। इस टूल का शॉर्टकट है डब्लू। अगर आप किसी दूसरे टूल में हैं और जैसे ही आप डब्लू प्रेस करते हैं आपका Quick Selection Tool एक्टिव हो जाता है। इसके पहले की क्लासेस मैंने सिलेक्शन टूल से रिलेटेड रखी थी, उसमें आपने सिलेक्शन टूल, लासो टूल का यूज देखा था और ये सिलेक्शन, Quick Selection भी उसी फैमिली का पार्ट है। ये समझिए कि आप इसमें ऑप्शन देखेंगे आप तो बिल्कुल फैमिलियर ऑप्शन है selection tool and lasso tool की तरह, इसमें कोई डिफरेंट नहीं है। सिर्फ एक दो ऑप्शन ऐसे हैं जो इसी सिलेक्शन से अकॉर्डिंग है और ज़्यादा कुछ इसमें है नहीं। बस ये इसमें ये है कि ये सिलेक्शन का यूज बहुत ज़्यादा किया जाता है फोटोशॉप में, बहुत शानदार टूल है ये। जैसे आपने पिछली क्लास में मैग्नेटिक टूल का देखा था, तो इस टूल के बाद आप मैग्नेटिक टूल को भूल जाओगे, ये समझ लो आप। ये टूल इतनी आसानी से सिलेक्शन बनाता है ना कि मज़ा आ जाएगा आपको देख के। ये मैं बनाता हूँ, इससे आपको सिलेक्शन बना के दिखाता हूँ मैं। ये जो आपको एक सर्कल दिख रहा है जिसमें प्लस बना हुआ है, इसको आप स्क्वायर ब्रैकेट से छोटा बड़ा कर सकते हैं। स्क्वायर ब्रैकेट राइट से आप इसको बड़ा कर सकते हैं और लेफ्ट से इसको छोटा कर सकते हैं। आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से इसको छोटा और बड़ा कर सकते हैं। ये देखिए छोटा हो रहा और ये बड़ा हो रहा। अब जब, जब इसमें सिलेक्शन बनाना स्टार्ट करते हैं तो आप देखेंगे कि इसको सबसे पहले तो आपको जूम कर लेना चाहिए। जिस भी इमेज में आप सिलेक्शन बना रहे हैं जूम कर लेंगे तो क्या है ना कि एक एक पिक्सल आपको आसानी से दिखता है। इसमें मैं सिलेक्शन बनाना स्टार्ट करता हूँ, इसको मैं कर लेता हूँ छोटा। इसमें मैंने माउस का लेफ्ट की प्रेस करके सिलेक्शन बनाना स्टार्ट किया है। इसको आप चाहो तो और छोटा कर सकते हो। अब जहाँ जहाँ आप ड्रैग करते जाओगे वहाँ वहाँ सिलेक्शन बनता जाएगा। ये देखिए इस लीफ में ये पूरा सिलेक्शन बन गया है। तो जैसे एक डाली है छोटी सी, इसके लिए आपको छोटा सा और छोटा करना पड़ेगा सर्कल को, और जूम कर लीजिए इमेज। और इसमें आप जब देखेंगे, ये देखिए ये सिलेक्शन भी बन रहा है, ये सिलेक्शन भी बन गया इतना। अब आप थोड़ा सा बड़ा कर लीजिए सर्कल को। अब आप देखेंगे तो सिलेक्शन आसानी से बनता जा रहा। यहाँ सिलेक्शन बन चुका है, ये सिलेक्शन भी कंप्लीट हो गया। अब आप नीचे आ जाइए, ये सिलेक्शन भी बन गया। अब आप इसमें रेड कलर पे देखेंगे आप जो रोज़ है इसमें आप सिलेक्शन बनाएंगे। बस कितना फास्ट वर्क कर रहा है ये देखिए आप, बहुत तेज़ी से सिलेक्शन बना रहा। ये देखिए कितना आसानी से इसने सिलेक्शन बना लिया। और इसमें देखेंगे आप ये लीफ को भी सिलेक्शन बना देते हैं और इस पर भी सिलेक्शन बना दिया। अब आप इसमें देखेंगे कि कुछ एरिया ऐसा है जो मुझे नहीं चाहिए, उसको रिमूव करना है, तो सिंपल Selection Tool की तरह आप एल्ट प्रेस करके आप इसको रिमूव कर सकते हैं। मैं जूम करता हूँ, मैंने जूम किया, इस सर्कल को थोड़ा सा और छोटा कर लिया, एल्ट प्रेस किया, अब आप देखेंगे, ये देखिए ये सिलेक्शन रिमूव हो गया। इधर भी रिमूव करना है, ये रिमूव हो गया, ये भी रिमूव हो गया। कितना आसानी से चल रहा है, आप ये देखिए कितना आसानी से काम कर रहा है। ये भी रिमूव करना है तो आप बस एल्ट प्रेस करके देखेंगे सिलेक्शन रिमूव हो गया। एक दो जगह और है, इसमें आप जितनी प्रैक्टिस करेंगे उतना आसानी से आप इसको कर पाएंगे। आप दो चार छः इमेज आप ओपन करके उसमें प्रैक्टिस कीजिए पंद्रह बीस मिनट। जितना प्रैक्टिस करोगे आप उतनी ही आसानी से आपको selection tool समझ में आएगा और उतना ही आपका वर्क परफेक्ट होगा। जैसे ये थोड़ा सा देखिए आपके अंदर हो गया, इसको बाहर करना है तो इस पर आप प्लस करिए, यानी शिफ्ट शिफ्ट बटन प्रेस करके आप इसको ये देखिए, और इसमें भी ले जाना है, इस लीफ पे भी ले जाना है। तो ये देखिए ये सिलेक्शन, सॉरी इसमें कंट्रोल जेड भी काम करता है। ये देखिए कंट्रोल जेड मैंने किया, जो सिलेक्शन था मेरा वो सिलेक्शन पूरा आ गया। ये देखिए कितना अच्छा सिलेक्शन बना हुआ है। कुछ चीज़ें हैं इसमें, आप इसमें जितना वर्क करोगे उतनी ही परफेक्ट होगा ये काम आपका। इसको अब मैं कॉपी कर सकते हैं आप। आप ये देखेंगे कि ये जो राइट क्लिक करके जो ऑप्शन आए हैं ना, ये भी selection tool वाले जो पिछली क्लास में आपको ऑप्शन मिले थे बिल्कुल वही हैं, कोई भी डिफरेंट नहीं है इसमें। तो बिल्कुल फैमिलियर है। अगर एक सिलेक्शन आपको आ गया ना तो सारी चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी। बस ये है कि सभी सिलेक्शन करने का टाइप अलग अलग से सिलेक्शन होता है। हर इमेज में आप इसी को सिलेक्ट नहीं कर सकते, सभी इमेज के लिए अलग अलग टाइप से आप सिलेक्शन यूज कर सकते हैं। इसको मैंने लेयर भी या कॉपी किया, आप देखेंगे कि ये कॉपी हो गया। इतना सिलेक्शन कितना आसानी से हो गया, कुछ भी नहीं करना पड़ा। लाफो टूल को आप भूल जाएंगे इसको यूज करने के बाद। लाफो टूल का यूज होता भी नहीं है मैग्नेटिक लाफो का, इसमें सिर्फ पॉलीगोनल लाफो का यूज होता है जो नॉर्मली मैंने देखा है। बाकी lasso tool and magnetic lasso का यूज कोई भी नहीं करता, सिर्फ पॉलीगोनल लाफो का यूज करते हैं लोग। मैं भी वही करता हूँ, बाकी टूल का यूज बिल्कुल नहीं करता मैं भी। तो selection tool आपको समझ में आ गया होगा, Quick selection. एक है Magic Wand Tool, ये भी मैग्नेटिक मतलब बहुत शानदार, क्या कहें इसके बारे में। इसके लिए मैंने एक इमेज ओपन की हुई है, ये देखेंगे आप। इसमें आप क्लिक करेंगे ना, जैसे आपने क्लिक किया तो ये जितना इस कलर से मिलता सॉलिड कलर था ग्रीन कलर से, उतने को उसने कैच कर लिया। ये टॉलरेंस पे आपको यहाँ पे ध्यान देना पड़ेगा। टॉलरेंस जितना बढ़ाओगे आप उतने एरिया को कब तक कैप्चर करता जाएगा उससे मिलते जुलते कलर को। जैसे मैंने कंट्रोल डी करता हूँ यहाँ पे, यहाँ पे मैंने फिफ्टीन था, अब मैं इसको एटीन कर देता हूँ। ये देखिए ज़्यादा सिलेक्शन इसने बना लिया। इसको आप मैं कहूँगा कि फिफ्टी परसेंट ठीक है टॉलरेंस।
ये देखिए इसमें इतना सिलेक्शन इसने बनाया। ये मेन सॉलिड कलर के लिए, आपके अगर बैकग्राउंड में सॉलिड कलर है, बिल्कुल रेड ब्लैक, मतलब जो भी कलर सॉलिड है और उसके ऊपर जो एक ऑब्जेक्ट बना हुआ है आपका वो भी सॉलिड कलर है, तो वो आसानी से आपको वो कलर निकल जाएगा, वो आसानी से रिमूव हो जाएगा बैकग्राउंड कलर। जैसे मैं इसमें सिलेक्शन बनाता हूँ, इसको फिफ्टी परसेंट रखा है मैंने, अगर इसको आप टेन परसेंट रखते हैं तो आप देखेंगे कि सिर्फ छोटा सा सिलेक्शन बनेगा। यहाँ पे ये देखिए छोटा सा क्लिक हुआ, सिर्फ यहाँ का जो ग्रीन सॉलिड कलर था सिर्फ सिंपल उसी कलर को उसने उठाया है, जहाँ से कलर चेंज होता गया वहाँ से उस कलर को उसने छोड़ दिया है, एक सिंगल कलर को इसने क्लिक किया है। तो आप इसका टॉलरेंस बढ़ा के यूज करेंगे तो ही आपको ज़्यादा अच्छे समझ में आएगा, ज़्यादा अच्छे से सिलेक्शन बनेगा। जैसे मैंने इसमें फिफ्टी परसेंट किया और इसमें आप शिफ्ट करके ऐड भी करते जाएंगे, शिफ्ट प्रेस किया, ये देखेंगे ये सिलेक्शन ऐड हो गया, यहाँ पे ये रिमूव हो गया, यहाँ पे ये भी रिमूव हो गया, यहाँ पे शिफ्ट करके मैंने किया, ये देखिए आप बहुत प्यारा सा सिलेक्शन मेरा बन गया। इतनी इमेज को मैं अब रिमूव कर सकता हूँ बैकग्राउंड को, जैसे मैंने डिलीट किया, ये देखिए पीछे का बैकग्राउंड पूरा रिमूव हो गया। बैकग्राउंड रिमूव करने के लिए भी ये यूज किया जाता है, लेकिन आपको ये ध्यान रहे कि बैकग्राउंड आपका सॉलिड होना चाहिए। मल्टी कलर होगा तो वो मुश्किल आएगी, ये ऐसा नहीं है कि ये नहीं होगा, हो जाएगा, लेकिन थोड़ी सी दिक्कत आती है करने में। जितना आप परफेक्ट रहोगे काम में उतनी आसानी से आप चीज़ें कर पाओगे। तो इसका टूल आपको समझ में आ गया होगा, मैजिक वॉन्ड का सिंपल सा यूज है। इसमें एक एंटी अलियास है, ये आपने Selection Tool में पढ़ा था, और इसमें एक है कॉन्टीजियस। कॉन्टीजियस के लिए मैंने एक दूसरी इमेज ओपन की हुई है, ये इसमें भी आप जैसे ये सॉलिड कलर एक पीछे लग रहा है, थोड़ा सा है यहाँ पे फेडेड, लेकिन बाकी कलर सॉलिड है। तो इसको मैं जैसे फिफ्टी परसेंट करता हूँ और सिलेक्शन करूँगा, ये देखिए आप कितनी आसानी से पूरा का पूरा कैप्चर हो गया, सिलेक्शन बन गया। यहाँ पे मैं शिफ्ट करूँगा, बाकी चीज़ें भी शिफ्ट प्रेस करके रिमूव होती जाएंगी। ये देखिए कितना आसानी से कलर हुआ इसमें, पूरी पत्तियाँ में सिलेक्शन बन चुका है, बैकग्राउंड पूरा। अगर आप इसको अब सेलेक्ट इन्वर्स करना पड़ेगा, सेलेक्ट इन्वर्स का यूज मैंने आपको पिछली क्लास में बताया था, लेयर या कॉपी। ये देखिए एक पूरी ये जो फ्लावर था ये पूरा का पूरा कॉपी हो चुका है। इसमें आप अगर चाहें तो बैकग्राउंड कलर चेंज भी कर सकते हैं। उसके लिए आपको एक सिलेक्शन बनाना, एक लेयर बनानी पड़ेगी न्यू, एक सिलेक्शन बनाना पड़ेगा, और इसमें आप foreground colour and background colour fill कर सकते हैं। तो मैं इसमें बैकग्राउंड कलर फिल करता हूँ, जैसे येलो, येलो मैं इसमें फिल करता हूँ।
ये देखिए डार्क येलो, लाइट येलो, ये देखिए मैं इसमें ग्रीन कलर फिल करता हूँ, डार्क ग्रीन। ये देखिए आप जो चाहें वो कलर आप डाल सकते हैं, इसके नीचे ऐड कर सकते हैं, चाहे तो आप ग्रेडियंट कलर भी कर सकते हैं। उसके लिए दूसरी क्लास में अपन उसका यूज देखेंगे। मैं इसको कंट्रोल जेड कर रहा हूँ अब। और इसमें एक है टॉलरेंस, टॉलरेंस का यूज आपको समझाना था, मैजिक वॉन्ड टॉलरेंस। टॉलरेंस का तो बता दिया है मैंने, सॉरी। कॉन्टिजियस का, कॉन्टिजियस क्या होता है, जब आप इसमें क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे इसमें आपको टॉलरेंस कम करना पड़ेगा, टेन पिक्सल किया तो आपको समझ में आएगा। ये देखिए सिर्फ सिंगल कलर एक पिक्सल दो पिक्सल का इसने क्लिक किया हुआ है, यहाँ पे जो इसको सॉलिड कलर मिला। अब जैसे इसमें भी ऑन है तो अगर इसको आप ऑफ कर देंगे तो आप देखेंगे कि ये जो सॉलिड कलर था जहाँ जहाँ पे इस पूरे ऑब्जेक्ट में वो कलर होगा उसको वो पिक कर लेगा। मैं आपको दिखाता हूँ। अब इसमें मैंने क्लिक किया, ये देखिए जिस जिस जगह पे उसको वो सॉलिड कलर वो कलर मिला उसको उसने पिक कर लिया पूरे उससे। तो ये बहुत यूज की चीज़ है, यूजफुल है ये। आप जब यूज करेंगे तो ज़्यादा अच्छे समझ में आएगा। आप पाँच छः डिफ़िकल्ट टाइप के बैकग्राउंड वाले इमेज निकालिए और उसमें इन सारी टूल्स का यूज करके देखिए तो आपको समझ में आएगा। और अब हम सिंपल आल लेयर का यूज समझते हैं। सिंपल आल लेयर का मतलब है कि अगर आपने कोई नई लेयर बनाई ब्लैंक और उस पर आप वर्क करेंगे तो उसके पीछे जिस भी लेयर में ऑब्जेक्ट रहेगा उस लेयर को वो पिक कर लेगा। कहने का मतलब ये है कि आपने ब्लैंक इमेज बनाई और बैकग्राउंड में आपके कुछ डाटा है तो वो बैकग्राउंड को पिक कर लेगा। जैसे मैं एक न्यू लेयर बनाता हूँ और इसमें एक ब्लैंक लेयर बनाता हूँ। ये ब्लैंक लेयर है, इसमें भी कुछ भी नहीं है। इसमें आप जैसे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि अभी ये ब्लैंक है और यहाँ पे सिंपल आल लेयर पे ऑन नहीं है, तो आप देखेंगे कि बैकग्राउंड लेयर को वो क्लिक नहीं कर रहा है, सिर्फ इसी लेयर पे ब्लैंक है। तो आप देखेंगे चारों तरफ से डॉट डॉट लाइन आ रही है क्योंकि सिर्फ इसी लेयर लेयर वन को उसने सेलेक्ट किया हुआ है। जैसे यहाँ पे आपने सिंपल आल लेयर पे क्लिक कर देंगे, कंट्रोल डी करता हूँ मैं, डी सेलेक्ट करता हूँ, इस पर क्लिक करेंगे तो ये समझ लीजिए कि इसने बैकग्राउंड जीरो लेयर को इसने सेलेक्ट कर लिया है। अब इसको पकड़ के वो काम करेगा, जो भी आप वर्क करेंगे तो बैकग्राउंड लेयर पे होगा, लेयर वन पे, सॉरी लेयर जीरो पे। जैसे मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ, ये देखिए मैं हूँ लेयर वन पे, लेकिन वो क्लिक कर रहा है लेयर जीरो को। इसका सिंपल मतलब है, इसका यूज भी आपको समझ में आ गया होगा।
तो quick selection tool and magic wand tool का यूज आपको इस क्लास में समझ आ गया होगा। इसकी आप जितनी प्रैक्टिस करेंगे उतना अच्छा रहेगा आपके लिए। आप इसके लिए सिर्फ एक घंटे की प्रैक्टिस कीजिए, चार पांच इमेज डाउनलोड कीजिए और उसमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप के बैकग्राउंड पे आप वर्क कीजिए, उनको सेलेक्ट कीजिए, बैकग्राउंड रिमूव कीजिए, उसको दूसरी जगह कट कॉपी पेस्ट करके देखिए तो आपको समझ में आएगा अच्छी तरह से। और अगर आज की क्लास से रिलेटेड कुछ मिस हो गया है जो मैंने बताया नहीं आपको, तो प्लीज़ आप कमेंट करके पूछ लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you, good day.